Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logic Pathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे ट्वेंटी थर्ड अगस्त के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। इस video का जो pdf है फ्रेंड्स आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो फ्रेंड्स चलिए इस इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। If you get tired learn to rest not to quit. अगर आप थक गए हैं तो रेस्ट आप करना सीखें, क्विट नहीं करें, क्योंकि देखिए अगर आप किसी भी काम से क्विट कर देंगे तो वो काम आप कभी पूरा नहीं कर पाएंगे। हाँ, ये हो सकता है कि आप ब्रेक ले लें थोड़ा सा, ताकि उस काम को आप पूरे एनर्जेटिक तरीके से फिर से कर सकें। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है friends, external affair minister S Jaishankar unveiled a bust of Mahatma Gandhi in which country. तो जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, उन्होंने किस देश में महात्मा गांधी की एक प्रतिमा का अनावरण किया है? तो फ्रेंड्स अभी हाल ही में पराग में इन्होंने महात्मा गांधी जी की एक प्रतिमा का जो है अनावरण किया है। उन्होंने जो वहाँ का हिस्टोरिक कैसा डी ला इंडिपेंडेंसिया है उसको भी विज़िट किया है, जहाँ से साउथ अमेरिका की कंट्री की जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट है वो शुरू हुई थी और दो सेंचुरी से भी ज़्यादा अधिक समय से पहले जो है ये शुरू हुआ था। तो यहाँ पर भी इन्होंने विज़िट किया है। ये वैसे एग्ज़ाम में नहीं पूछेंगे कि इन्होंने विज़िट कहाँ किया, आप ध्यान रखिएगा एग्ज़ाम में क्वेश्चन यही बनेगा कि महात्मा गांधी की जो प्रतिमा है उसका अनावरण इन्होंने कहाँ पे किया है। ये इनके साउथ अमेरिका की ये पहली ऑफिशियल विज़िट है और ये इसके बाद अर्जेंटीना को भी विज़िट करेंगे। बात करें फ्रेंड्स पराग की, तो पराग में आप यहाँ पे अगर हम इसकी लोकेशन की बात करें तो साउथ अमेरिका की जो कॉन्टिनेंट है यहाँ आप देख सकते हैं ये कंट्री, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन यानी इससे मकर रेखा जो है पास हो रही है और इसकी कैपिटल है असुंशियन, करेंसी है यहाँ पे पैराग्वेन गुआरानी। अर्जेंटीना की बात करें तो कैपिटल है अर्जेंटीना की ब्यूनस आयर्स और करेंसी है अर्जेंटीना पेसो। अगला क्वेश्चन है, who presided over the twenty third central zonal council meeting in Bhopal. हाल ही में देखिए भोपाल में जो तेईसवीं नंबर की केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद की बैठक है इसकी अध्यक्षता किसने की है? राइट आंसर है अमित शाह जी ने इसकी अध्यक्षता करी है। अच्छा, इनके पास में कौन-कौन सी मिनिस्ट्री है? तो दो मिनिस्ट्री है इनके पास में, एक है इनके पास में होम मिनिस्ट्री, दूसरे पा-, दूसरा है इनके पास में मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन यानी सहकारिता मंत्रालय। तो इन्होंने जो है इस बैठक की अध्यक्षता की है। He also laid the foundation stone for the Bhopal campus of the National Forensic Science University. तो उन्होंने जो है इस यूनिवर्सिटी के प-, इस यूनिवर्सिटी के का जो भोपाल कैंपस है उसकी फाउंडेशन यानी उसकी आधारशिला भी रखी है। उन्होंने एड्रेस किया सेमिनार्स में उन सब्जेक्ट्स लाइक जैसे कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी और एग्रीकल्चर मार्केटिंग में सहकारिता की जो भूमिका है, इन सभी को उन्होंने संबोधित किया है इन मीटिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has launched a blockchain centre of excellence for airport. तो कौन सी कंपनी है जिसने एयरपोर्ट के लिए ब्लॉकचेन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को लॉन्च किया है? कंपनी का जो नाम है वो है G M R group. G M R group मतलब क्या हो गया? ग्रांधी मल्लिकार्जुना राव। तो ये जो ग्रुप है इसने जो है एयरपोर्ट्स के लिए ब्लॉकचेन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को लॉन्च किया है। It also provide access to the required infrastructure, यानी हमें क्या-क्या इंफ्रास्ट्रक्चर की जो हमें रिक्वायरमेंट होती है, labs to startup for the development and validation of solution and services, यानी सॉल्यूशन और सर्विसेज के डेवलपमेंट के लिए उसके वैलिडेशन यानी सत्यापन के लिए जो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, जो हमें लैब्स चाहिए, उन सभी तक की पहुंच जो है वो ये प्रदान करेगा। तो इसे ध्यान रखेंगे, जी एम आर ग्रुप ने लॉन्च किया है। जी एम आर ग्रुप की जो स्थापना हुई थी 1978 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। फाउंडर जी एम आर के नाम से मैंने आपको बता दिया, ग्रांधी मल्लिकार्जुना राव, ये इसके फाउंडर थे। अगला क्वेश्चन है, in which city union minister Jitendra Singh has launched India's first indigenously developed hydrogen fuel cell bus. केंद्रीय मंत्री जो जितेंद्र सिंह हैं उन्होंने किस शहर में भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस को लॉन्च किया है? तो इस बस को लॉन्च कहाँ पे किया है? तो आंसर हो जाएगा पुणे। दो तरीके से क्वेश्चन बनेगा। पहला क्वेश्चन ये कि किसने लॉन्च किया है, तब आपका आंसर होगा डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। सेकंड क्वेश्चन कि कहाँ पर किया है, तो पुणे में जो है इसे लॉन्च किया गया है। इस बस को डेवलप किया है सी एस आई आर यानी council of scientific and industrial research और प्राइवेट फर्म है के पी आई टी लिमिटेड, इन्होंने मिलकर इसे डेवलप किया है। फ्यूल जो ईंधन सेल बस है ना, उसमें बिजली देने के लिए हाइड्रोजन और इलेक्ट्रिक मतलब हाइड्रोजन और एयर को एयर का यूज़ किया जाएगा, जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी और इस बस को क्या मिलेगी, पावर मिलेगी। तो बहुत ही एकदम कह लीजिए एनवायरनमेंट फ्रेंडली रहेगी और हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस है जो कि पूरी तरीके से इंडिया में ही इसको डेवलप किया गया है।
अब पहली बार कुछ और हम लोग रिवाइज करते हैं कि फर्स्ट इन इंडिया में पहली पहली बार क्या क्या हुआ इंडिया में। तो कंट्री की जो पहली इमरजेंसी लैंडिंग स्ट्रिप बिल्ट है ये राजस्थान में बिल्ड की गई। इसके बाद देखिए कंट्री का जो पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी है ये बनी केवड़िया। इंडिया की पहली फ्लोटिंग मिसाइल टेस्ट रेंज, ये किसका नाम क्या है? I N S Anvesh. First bank जिसने इशू किया वन करोड़ फास्टैग्स, तो ये कौन सा बैंक बना? Paytm payment bank. India का पहला फाइव स्टार होटल जो कि Railway स्टेशन पर बिल्ट किया गया, कौन, कहाँ पे? तो आंसर हो जाएगा गांधीनगर गुजरात में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट और न्यूज़ है फ्रेंड्स जो कि हमें ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, Union government has awarded geographical indication tag to dash in August 2022। हाल ही में एक प्रोडक्ट को जीआई टैग प्रदान किया गया, इसका नाम है, इसका नाम बताना है। तो फ्रेंड्स इसका नाम है मिथिला मखाना, जिसका संबंध कौन से स्टेट से है? बिहार से। तो ये पूछ सकते हैं कि मिथिला मखाने का संबंध कौन से स्टेट से है, ये भी आप लोगों से एग्ज़ाम में पूछ सकते हैं। अब इस मूव से क्या होगा, जो मिथिला मखाना को ग्रो करते हैं उनको यहाँ पे मैक्सिमम प्राइस मिलेगा अपने प्रीमियम प्रोड्यूस के लिए, क्योंकि अब ये जब जीआई टैग बन गया तो इसकी जो कह, कहते हैं ना, ये एक प्रीमियम क्वालिटी में आ जाएगा, प्रीमियम बन जाएगा, तो इसकी जो प्राइसिंग है फार्मर्स को जो इससे ग्रो करते हैं उनको अच्छी मिलेगी। Over five lakh farmers of Mithila region of Bihar will be benefit from this decision. देखिए यहाँ से एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर किसी भी प्रोडक्ट को या कोई भी चीज़ है उसको जीआई टैग मिलता है तो उसकी जो वैलिडेशन होती है, उसकी जो वैलिडिटी होती है वो दस साल के लिए होती है। कुछ और जीआई टैग्स को रिवाइज करते हैं। देखिए मणिपुरी ब्लैक राइस ये फूड स्टॉक में आता है और इनकी कौन से स्टेट से? मणिपुर से। नेक्स्ट देखिए कांदमल हल्दी जो कि उड़ीसा स्टेट से इसको जीआई टैग मिला है। कोडाई कनाल मलाई पोंदू स्टेट कौन सी है? तमिलनाडु। खोला चिली स्टेट है गोवा। नेक्स्ट है कांदंगी साड़ी जो कि जीआई टैग मिला तमिलनाडु स्टेट से। श्रीविल्लीपुत्तूर पालकोवा और यहाँ पे स्टेट हो गई तमिलनाडु। काजी नींबू, और काजी नींबू कौन से स्टेट से संबंधित है? असम से। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स रिसेंटली जो भी जीआई टैग्स होते हैं वो तो एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट होते ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which state government has announced to set up 300 rural industrial park in the state to boost and strengthen the village economy. तो जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है उसको बढ़ावा देने के लिए, उसको और भी अधिक मजबूत करने के लिए किस राज्य की सरकार ने 300 ग्रामीण औद्योगिक पार्क स्थापित करने की घोषणा की है?
राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ सरकार ने ये घोषणा करी है। ये जो परियोजना है ये गांधी जयंती यानी 2 अक्टूबर के ओकेज़न पर शुरू की जाएगी। इसका उद्देश्य यही है कि जितने भी पुअर फैमिलीज़ हैं जो रूरल, जो ग्रामीण इलाकों में रहती हैं, उनके लिए एक एडिशनल इनकम सोर्स को क्रिएट किया जा सके। तो इसी उद्देश्य के साथ में इस परियोजना को छत्तीसगढ़ की सरकार ने शुरू किया। छत्तीसगढ़ की स्टेबलाइजमेंट फर्स्ट नवंबर 2000 को हुई और ये छब्बीसवां राज्य बना भारत का। कैपिटल नया रायपुर है जिसे अटल नगर के नाम से जानते हैं। चीफ मिनिस्टर हैं भूपेश बघेल, गवर्नर हैं अनुसुईया उइके। लोकसभा सीटें हैं 11, राज्यसभा सीटें हैं 5 और असेंबली सीट हैं यहाँ पे 90। अगला क्वेश्चन है friends, India's first commercial space situational awareness observatory will be set up in which state? ये भारत की पहली व्यावसायिक अंतरिक्ष स्थितिजन्य जागरूकता वेधशाला है और इस वेधशाला को किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? करेक्ट आंसर है हमारा उत्तराखंड में इसको सेटअप किया जाएगा। ये क्या करेगा कि पृथ्वी की ये जो है वो पृथ्वी की परिक्रमा करते हुए 10 सेंटीमीटर साइज से जो छोटी वस्तुएँ होती हैं उनको ट्रैक करने का काम करेगा और इसी ऑब्जर्वेटरी को सेटअप किया गया है उत्तराखंड में। तो फ्रेंड्स उत्तराखंड के गढ़वाल रीजन में जो है इसको सेटअप किया गया है। उत्तराखंड फ्रेंड्स, उत्तराखंड यूपी से देखिए अलग हुआ था 9 नवंबर 2000 को। पुष्कर सिंह धामी है यहाँ के चीफ मिनिस्टर, गवर्नर हैं गुरमीत सिंह। लोकसभा सीटें हैं 5, राज्यसभा सीटें हैं 3। एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है बहुत ही ज़्यादा Corbett, Jim Corbett national park, इससे पहले हेली नेशनल पार्क के नाम से जानते थे। Gangotri national park, Govind national park, Nanda Devi national park, Rajaji national park, valley of flower national park, ये सभी आपके उत्तराखंड में लोकेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, in a state which state is a planning to build an education township in the state? सबसे पहले कौन सा राज्य राज्य में एक शिक्षा टाउनशिप बनाने की योजना बना रहा है और ये जब योजना पूरी बन जाएगी तो ऐसा करने वाला देखो ये पहला ही स्टेट होगा। तो ये कौन सा स्टेट ऐसा करना, करने, करने जा रहा है? उत्तर प्रदेश। इसको डेवलप किया जाएगा on the idea of single entry multiple exit. It will provide high quality education to the youth and equip them with a variety of professional skills in a single place. कि भी उनको हाई क्वालिटी एजुकेशन तो प्रोवाइड होगी ही होगी, साथ ही में उनको एक, एक ही प्लेस पे कई वैरायटी ऑफ मतलब बहुत सारी अलग-अलग प्रोफेशनल स्किल जो है वो उन्हें प्रोवाइड की जाएंगी और इसी तरीके की पूरी योजना जो है वो उत्तर प्रदेश की सरकार बना रही है।
अगला क्वेश्चन है friends, who has been reappointed as a managing director and chief executive officer of financial services platform Paytm. देखिए जो पेटीएम प्लेटफॉर्म है ना, इसके दोबारा से मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन अपॉइंट हुए हैं? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा विजय शेखर शर्मा। पेटीएम जो है एक इंडिया का डिजिटल पेमेंट और फाइनेंशियल सर्विस कंपनी है। इसकी स्थापना अगस्त 2010 में हुई थी। हेडक्वार्टर इसका नोएडा में है और विजय शेखर शर्मा जो है इसके फाउंडर भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the first Indian women wrestler to win the gold medal at the under twenty world wrestling championship 2022। ये चैंपियनशिप बुल्गारिया की सिटी सोफिया में हुई और ये पहली इंडियन वुमेन रेसलर बनी है जिन्होंने इस चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? ध्यान रखिएगा गोल्ड मेडल। इनका नाम है अंतिम पांघल। तो अंतिम पांघल ने इसमें कौन सा मेडल जीता इसे पूछें तो इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। इन्होंने वुमेंस की 53 केजी कैटेगरी में कजाकिस्तान की प्लेयर को फाइनल में डिफीट किया और ये हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं। अंडर 20 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप का ये फोर्टी फिफ्थ नंबर का एडिशन हुआ। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई ऐसा पहली बार ही हुआ है अभी, और पहली बार अगर कोई भी चीज़ होती है तो वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होती है। अगला है India has bagged a total of dash at the Thailand para badminton international 2022। तो भारत ने जो Thailand para badminton international tournament हुआ उसमें टोटल कितने मेडल जीते हैं? तो इंडिया ने जो है वो इसमें टोटल 17 मेडल जीते हैं, जिसमें 4 गोल्ड हैं, 5 सिल्वर मेडल हैं और 8 जो हैं वो ब्रॉन्ज मेडल हैं। यहाँ मैंने गोल्ड मेडल्स के विनर्स का नाम दिया हुआ है। देखिए Mandeep Kaur women single S L three में गोल्ड मेडल जीता, नित्या श्री ने जीता, मनीषा रामदास ने जीता। वहीं एक गोल्ड मेडल जो आया है वो मेंस के डबल्स का गोल्ड मेडल आया है, प्रमोद भगत एंड सुकांत कदम। तो 4 यहाँ पे गोल्ड मेडल आए हैं, टोटल हैं 17 मेडल्स। इसी के साथ फ्रेंड्स आज की हमारी क्लास के current affairs के क्वेश्चंस हो जाते हैं पूरे फिनिश। नाउ टाइम आता है हम लोग स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस कवर करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं। Which blood group has no antibody? कौन सा ऐसा रक्त समूह या ब्लड ग्रुप है जिसमें एंटीबॉडी नहीं होती है? तो ये कौन सा है, कौन से टाइप, कौन सा टाइप है? तो ये है फ्रेंड्स ए बी। ध्यान रखेंगे इस तरीके से क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं और ये न्यूएस्ट ब्लड ग्रुप भी इसको कहते हैं। ए बी में बोथ ए और बी एंटीजन्स होते हैं बट एंटीबॉडीज़ इसमें नहीं होती है। अच्छा, यहाँ से एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो ह्यूमन ब्लड है इसको 4 ग्रुप में डिवाइड किया गया है, ए बी, ए बी और ओ। ये 4 ग्रुप में इसको डिवाइड किया किसने है? साइंटिस्ट का नाम की बात करती हैं तो के लैंडस्टीनर ने जो है वो इन ब्लड ग्रुप को डिवाइड किया है।
अगला क्वेश्चन है the blood vessel that carry blood from the heart to the various part of the body are called. यानी कौन सी वो ब्लड वेसल, कौन सी वो रक्त वाहिकाएँ होती हैं जो ब्लड को हार्ट से जो है वो बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक लेके जाती हैं। यहाँ क्वेश्चन कई बार ऐसा हो जाता है कन्फ्यूज़न वाला। तो अगर हार्ट से अलग-अलग पार्ट तक लेके जा रही हैं तो उन्हें हम कहते हैं आर्टरीज़। आर्टरीज़ मतलब हो गया धमनियाँ। जो, अ, आर्टरीज़ है ना, वो क्या करती हैं, ब्लड को हार्ट से बॉडी के अलग-अलग पार्ट तक लेके जाती हैं। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन है which vessels carry C O two rich blood from all parts of the body back to the heart. अब देखो यही दो क्वेश्चन है जिसपे कन्फ्यूज़न होता है। इसमें पूछा है कि कौन सी वाहिकाएँ हैं जो शरीर के सभी भागों से सी ओ टू युक्त रक्त, मतलब जिस ब्लड में सी ओ टू की मात्रा है, सी ओ टू है, उसको वापस हार्ट तक लेके आती है। तो ये अलग-अलग पार्ट से जो ब्लड होता है उसको हार्ट तक लेके आती हैं। इन वेसल्स को क्या कहते हैं, इन्हें कहा जाता है वेन्स यानी शिराएँ। तो दो चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर पूछें कि हार्ट से अलग-अलग पार्ट तक कौन सी वेसल लेके जाती हैं तो उन्हें कहा जाता है आर्टरीज़। और अलग-अलग पार्ट से जो सी ओ टू रिच ब्लड है उसे हार्ट तक कौन लेके आता है, तो वेन्स लेके आती हैं, शिराएँ लेके आती हैं। अगला क्वेश्चन है पेस मेकर इज एसोसिएटेड विद। जो पेस मेकर है ये किससे एसोसिएटेड है? देखो ये एक स्मॉल इलेक्ट्रिक डिवाइस है जिसको चेस्ट में फिट किया जाता है और इसका संबंध जो है वो हार्ट से है। कब इसको यूज़ किया जाता है? जब आपकी एबनॉर्मल हार्ट रिदम्स हो जाती हैं। तो इससे क्या होगा, या तो आपकी हार्ट बीट को थोड़ा स्लो किया जाएगा या कोई बीट जो है वो मिस करी जाएगी ताकि आपका एक नॉर्मल हार्ट बीट हो। तो इसके लिए पेस मेकर का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है the blood bank of human body is called. तो मानव शरीर का जो ब्लड बैंक है ये किसे कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा भी क्वेश्चन है। देखिए स्प्लीन जो है, स्प्लीन एक ऑर्गन है जो कि हमारे, अ, जो स्टमक के नीचे एब्डोमेन है उसके लेफ्ट साइड में होता है और इसे कहा जाता है blood bank of human body. तो फ्रेंड्स इसी के साथ स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। नाउ टाइम आता है कल के क्वेश्चंस को रिवाइज करने का, तो आप लोग साथ-साथ में आंसर्स को ज़रूर लगाएँ। पहला क्वेश्चन देखिए, which international airport has been named after Shaheed Bhagat Singh. तो कौन से इंटरनेशनल एयरपोर्ट का अब नाम हो गया है शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट? तो राइट आंसर है friend Chandigarh international airport. Next है which Indian security Force has signed an MOU with the IRCTC to ensure safety and security of booking data. तो इनमें से कौन सा सिक्योरिटी फोर्स है? तो आंसर है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। तो बीएसएफ की बात करें फ्रेंड्स, थोड़ी सी मैं आपको बता देती हूँ, 1965 में स्थापना हुई थी और न्यू दिल्ली में जो है इसका हेडक्वार्टर है। डायरेक्टर जनरल जो है बीएसएफ की, उनका नाम है पंकज सिंह, ये ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है which country is hosting the sixty five Commonwealth Parliamentary Conference. तो इस सम्मेलन की जो मेज़बानी है वो कौन सा देश कर रहा है? कनाडा। केरल का जो पहला, केरल के पहले ट्राइबल नोवेलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। इनका नाम क्या है? राइट आंसर है फ्रेंड्स नारायण इनका नाम है। और इनका पहला जो नोवेल था जिसका नाम था कोचायरिथी, इस नोवेल के लिए उनको 1999 में साहित्य, केरल साहित्य अकादमी अवार्ड भी रिसीव हुआ। What is the name of the former Prime Ministers of Israel Benjamin Netanyahu's autobiography? इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है Bibi my story. In which country Indian Air Force is going to participate in exercise Pitch Black 2022? तो ये जो एक्सरसाइज है फ्रेंड्स, ये कहाँ पे कौन से देश में होगी? तो राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया में, जिसमें इंडिया भी पार्टिसिपेट करेगी। Which state has become the first state to use blockchain technology to distribute seed to farmers? Blockchain technology use करने वाला जो पहला स्टेट बना है वो कौन सा है? झारखंड। Which has become India's second largest domestic airline company overtaking SpiceJet? SpiceJet को पछाड़कर जो दूसरी सबसे बड़ी घरेलू एयरलाइन कंपनी बनी है उसका नाम है Vistara. In which city the seventeenth Pravasi Bharatiya Divas will be held in January 2023? तो ये जो प्रवासी भारतीय दिवस है इसका आयोजन होगा जनवरी 2023 में और होगा कहाँ पे? तो इंदौर शहर में। Which country's museum has signed an agreement with the Indian government to repatriate seven stolen artifacts to India? तो जो सात चुराए गए आर्टिफैक्ट्स हैं वो वापस इंडिया को देखे दिए जाएंगे और इसके लिए स्कॉटलैंड म्यूजियम ने एक एग्रीमेंट साइन किया है इंडियन गवर्नमेंट के साथ। Which state government has announced that Dahi Handi will now be recognized as an official sport in the state? तो दही हांडी को अब जो है वो आधिकारिक खेल के रूप में मान्यता दी जाएगी और ऐसा फैसला लिया है महाराष्ट्र की सरकार ने।
तो फ्रेंड्स, कल मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि जो डाल्टन की थ्योरी है ना, वो कंजर्वेशन ऑफ मास के लॉ के ऊपर बेस्ड है। सेकंड क्वेश्चन था जो हम स्विमिंग कर पाती हैं वो न्यूटन के किस लॉ की वजह से होता है, तो वो होता है न्यूटन के थर्ड लॉ की वजह से स्विमिंग करना पॉसिबल हो पाता है। तो फ्रेंड्स, आप सभी ने सही आंसर करे हैं। थैंक यू सो मच कि आप लोग डेली बेसिस पे कमेंट करती हैं। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग डेली एक हैबिट बना लें, जो भी क्वेश्चंस पूछा जाता है उसका कमेंट आपको ज़रूर करना है। तो आज के हमारे कमेंट है Pradeep Das, Somili Nandi and Shankar Kumar Sahu. Thank you so much guys. आज के क्वेश्चंस देखिए कि आज के हमारे होमवर्क क्वेश्चंस पे पहला क्वेश्चन है life span of red blood cell is dash days. मतलब जो रेड ब्लड सेल है, लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं, उनका जीवन काल कितने दिन का होता है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आसान भी है। नेक्स्ट है amount of water in blood plasma is about. जो ब्लड प्लाज्मा है उसमें पानी की मात्रा लगभग कितने परसेंट होती है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ आज की क्लास के हमारे सभी क्वेश्चंस हो गए हैं समाप्त। आई होप सो कि जितने भी कॉन्सेप्ट है आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे, आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। मैं आशा करती हूँ कि हमारी वीडियो से आपको मदद मिल रही होगी। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप पे शेयर ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.